नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Harshit Dwivedi. 21 नवंबर 2020 के daily current affairs burning news discussion में आपका स्वागत है। आज की सारी इंपॉर्टेंट न्यूज मैं आपको बताऊंगा। पहली news, Bhutan denies Chinese village in its territory. देखिए, एक क्लेम आया था कि भूटान की टेरिटरी के 2 किलोमीटर अंदर चाइना ने एक विलेज बना रखा है, लेकिन जो एम्बेसडर हैं भूटान के इंडिया में वेटसोप नामग्याल, इन्होंने बोला है कि देखिए ऐसा कुछ भी नहीं है, भूटान के टेरिटरी के अंदर कोई भी विलेज नहीं है। लेकिन सैटेलाइट इमेज से ये पता चलता है कि जो डोकोलाम का स्टैंड ऑफ था वहां पे कुछ सेटलमेंट्स बने थे, लेकिन 2017 का जो कन्फ्रंटेशन हुआ था Doklam stand off between Indian and Chinese forces, उसके बाद चाइनीज जो ट्रूप्स थे वो वापस चले गए। ये ऑफिशियल अकाउंट्स है, बट किस हद तक चाइनीज ट्रूप्स वापस गए, किस हद तक चाइनीज की मशीनरी वापस गई, इसके डिटेल्स अभी भी पूरी तरीके से सामने नहीं है। ऐसा बोला जा रहा है कि डोकाला स्टैंड ऑफ में चाइना की साइड वाली जो बाउंड्री थी वहां पे जो इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्डिंग थी चाइना की वो उतनी ही तेज है, और भूटान के साइड वाले पार्ट में इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट उतना बड़ा नहीं है। इंडियन फोर्सेस की वजह से उस समय चाइनीज फोर्सेस वापस तो लौट गई हैं, बट कहीं ना कहीं चाइना ने अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को डोकाला के स्टैंड ऑफ के पॉइंट पे बहुत ज्यादा स्ट्रांग कर रखा है। अब इसके साथ कुछ और न्यूज भी निकल के आई है कि रूपे कार्ड को भूटान में लॉन्च किया गया है इलेक्ट्रॉनिकली। सबसे पहले रूपे कार्ड इंडिया के बाहर कहां लॉन्च हुआ तो सिंगापुर में लॉन्च हुआ, उसके बाद भूटान में लॉन्च हुआ। अब भूटान की बैंक जब भी नया बैंक अकाउंट खोलती है और कार्ड देती हैं तो वो रूपे कार्ड्स को इशू कर सकती हैं भूटानी सिटीजन को। अगर आप मैप पे देखिए भूटान की लोकेशन तो ये नजर आ रही है आपको। इसके नॉर्थ में है चाइना का तिब्बत ऑटोनॉमस रीजन, तिब्बत पहले अपनी एक अलग कंट्री थी, चाइना ने इसको कब्जा लिया। और साउथ में पड़ता है क्या आपका इंडिया, ठीक है। भूटान की केवल दो इंटरनेशनल बॉर्डर्स हैं, एक इंडिया और एक चाइना, लैंडलॉक कंट्री है। भूटान बहुत हद तक इंडिया पे डिपेंडेंट है। इंडिया और भूटान की फ्रेंडशिप सच में बहुत बड़ी है। चाइना इंटरनेशनल इश्यूज की भी आप बात करिए तो भूटान ही एक ऐसी कंट्री है जिसने silk belt and silk road initiative में पार्टिसिपेट करने से मना कर दिया। जनरल स्टडीज पेपर 2 में ये चीज आपको काम आएगी। फिर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की मीटिंग पे इंडिया ने बोला है कि अफगानिस्तान में इमीडिएट सीज फायर लेके आइए। अब सबसे बड़ी बात तो दोस्तों यहाँ पे ये है कि इस मीटिंग को बुलाया कैसे गया। इस यूएनएससी को मीटिंग को बुलाया गया Arria Formula के अंदर। अब Arria formula, A R R I A formula, ये याद रखिएगा, ये चूंकि न्यूज में है तो पूछा जा सकता है ये है क्या Arria formula. It is an informal arrangement that allows the Security Council greater flexibility to be briefed about international peace and security issues. It has been frequently and it has been used frequently and assumed growing importance since it was first implemented in March 1992. देखिए होता क्या था कि पहले सिक्योरिटी काउंसिल की जब ब्रीफिंग हुआ करती थी तो उनकी मीटिंग्स में जो काउंसिल मेंबर्स हैं उनके हाई गवर्नमेंट ऑफिशियल्स या बहुत ही लिमिटेड यूनाइटेड नेशंस के ऑफिशियल बोल पाते थे। Arria Formula ने क्या बोला कि काउंसिल का कोई भी मेंबर, यानी 5 परमानेंट मेंबर्स और 10 नॉन परमानेंट मेंबर्स, तो 15 मेंबर्स में से कोई भी एक मेंबर बाकी काउंसिल मेंबर्स को इनवाइट कर सकता है इनफॉर्मली किसी इशू पे डिस्कस करने के लिए। और फिर ये मीटिंग होगी पॉश कॉन्फ्रेंस रूम 7 में। इस मीटिंग में जिस particular member of the security council ने मीटिंग बुलाई है वो इस मीटिंग को हेड करेगा और किसी एक पर्टिकुलर इशू के बारे में यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल को बताएगा। अभी Arria Formula के अंदर एक मीटिंग बुलाई गई यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल पे, और इस मीटिंग में इंडिया के जो रिप्रेजेंटेटिव है, permanent representative to the United Nations T S Tirumurti साहब ने बोला है कि अफगान पीस प्रोसेस में इमीडिएट कॉम्प्रिहेंसिव सीज फायर करने के लिए किसी भी प्रकार की एक्टिविटी करनी पड़े तो सही है। अब ये इंडिया का व्यू पॉइंट है, हालांकि इंडिया के व्यू पॉइंट से ज्यादा कुछ हो नहीं पाएगा क्योंकि अफगानिस्तान के जो इश्यूज हैं वो इस हद तक बिगड़ चुके हैं, तालिबान इस हद तक स्ट्रांग हो चुका है कि एक इमीडिएट सीज फायर हो पाना मुश्किल लग रहा है। सारी कंट्रीज तालिबान से बस यही बोल रही हैं कि ठीक है हम आपके साथ बातचीत करेंगे, आप सीज फायर कर दो, वायलेंस मत करो, बट वायलेंस बंद ही नहीं कर रहे हैं तालिबान वाले, वायलेंस लगातार चालू है। उसके बाद एक रिपोर्ट भी आई है, the report of the analytical support and sanctions monitoring team under the Al Qaeda dash sanctions committee, इसने हाईलाइट किया है कि अफगानिस्तान में फॉरेन फाइटर्स भी लड़ रहे हैं। तो अगर अफगानिस्तान में वायलेंस बंद करना हो तो टेररिस्ट की सप्लाई चेन को तोड़ना पड़ेगा। तो अब ये एक बहुत बड़ी चीज है जनरल स्टडीज पेपर 2। उसके साथ साथ इंडिया ने एक और स्टेटमेंट इशू किया है कि अफगानिस्तान की जो बॉर्डरिंग कंट्रीज है, चूंकि अफगानिस्तान एक लैंड लॉक नेशन है तो उसका बाउंड्री नहीं बनती इंडिया के साथ या किसी ओशन से, तो अफगानिस्तान पे एक्सेस पहुंचाने वाले जो लैंड बॉर्डर्स है, खासकर पाकिस्तान को रेफरेंस देते हुए इंडिया ये बोल रहा है कि भैया देखिए ये लैंड बॉर्डर्स ओपन रखने चाहिए। अफगानिस्तान एक आप कह सकते हो लैंड लॉक नेशन, इसका मतलब ये नहीं कि आप उससे पॉलिटिकल प्राइस निकालिए। देखिए क्या बोला जा रहा है, transit rights on Afghanistan should not be used by countries to extract political price from Afghanistan, यानी कि आपका लैंड बॉर्डर लगता है अफगानिस्तान के साथ, इसका मतलब ये नहीं कि अफगानिस्तान की बाकी कंट्रीज के साथ जो ट्रेड है उसको आप रोक दोगे, या इंडिया अफगानिस्तान ट्रेड की बात हो रही है। और साथ साथ टी एस त्रिमूर्ति साहब ने वुमेन के राइट्स के बारे में बोला, माइनॉरिटी और वल्नरेबल कम्युनिटीज के राइट के बारे में भी बोला। अफगानिस्तान में जो वुमेन वल्नरेबल और माइनॉरिटीज की जो बात होती है वो दुनिया में कोई नहीं करता। हाँ, इंडिया में जब कश्मीर के माइनॉरिटी की बात होती है तब पाकिस्तान बढ़ चढ़ के पूरे देश भर के ऑर्गेनाइज, दुनिया भर के ऑर्गेनाइजेशन में चिल्लाता फिरता है। चलिए आगे बात करते हैं। Australia to temporarily host ISRO satellite tracking facilities. Space agencies of India, देखिए इंडिया और ऑस्ट्रेलिया के बीच में स्पेस कॉर्पोरेशन के लिए एक मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन हुआ था 2012 में। अभी के लिए एक न्यूज निकल के आ रही है कि Australian minister for industry science and technology Karen Andrews ने बोला है कि इंडिया और ऑस्ट्रेलिया साथ में वर्क कर रहे हैं ताकि इंडिया की जो ट्रैकिंग फैसिलिटीज हैं सैटेलाइट की उनको ऑस्ट्रेलिया में पेश किया जा सके। इंडिया, देखिए ये रहा आपका ऑस्ट्रेलिया, ओके। ऊपर की तरफ आपको इंडोनेशिया नजर आ रहा है, इस डायरेक्शन में आप चलते चले जाएंगे इस डायरेक्शन में तो आपको अंडमान निकोबार आइलैंड्स और आगे जाके इंडिया मिल जाएगा। अब इंडिया में तो ट्रैकिंग फैसिलिटीज है ही उन इंडिया के सैटेलाइट्स की, ऑस्ट्रेलिया में अगर हम ट्रैकिंग फैसिलिटी बना लेते हैं तो इससे बहुत फायदे होने वाले हैं। इससे अर्थ ऑब्जर्वेशन में फॉलो फायदा होगा, डाटा एनालिटिक्स में, रोबोटिक्स में, स्पेस लाइफ साइंसेज में फायदा होगा। ऑस्ट्रेलिया को भी पता है कि स्पेस के फील्ड में इसरो काफी आगे निकल चुका है, तो इसरो के साथ पार्टिसिपेट करके ऑस्ट्रेलिया को फायदा ही होने वाला है। तो और गगनयान मिशन के अंदर इंडिया मून पे एक मैंड आप कह सकते हो मिशन भेजेगा, यानी कि एक आदमी स्पेस फ्लाइट के अंदर बैठ के मून तक जाएगा। तो ये जो मैंड मिशन है इसमें भी ऑस्ट्रेलिया में ट्रैकिंग फैसिलिटीज खोलना मदद करेगा। छोटी सी न्यूज है, उतनी इंपॉर्टेंट है नहीं। फिर भाई उड़ीसा में सीज्मिक सर्वे शुरू हो चुका है। सबसे पहले तो देखिए सीज्मिक सर्वे क्या होता है। Seismic survey is a low impact method that gathers information about the location and characteristics of geological structure. Acoustic sound signals are transmitted to the earth's surface. Different geographical layers reflect the sound differently based on the returning sound waves received and recorded by microphones. Presence of oil and gas is determined. देखिए होता ही है दोस्तों कि एक जमीन है, अब इस जमीन के नीचे सिर्फ चट्टाने हैं और इस जमीन के नीचे कुछ हद तक चट्टाने हैं और उसके बाद नीचे एक बहुत सारा बड़ा गैप है जहां पे कोल और गैस और ऑयल है। तो जब अंदर मिनरल्स मिलते हैं और जब अंदर सिर्फ रॉक्स और चट्टाने मिलती हैं तो कहीं ना कहीं सरफेस पे अगर आप कुछ साउंड वेव्स को मारते हो तो ये साउंड वेव्स जिस तरीके से रिफ्लेक्ट होंगी अर्थ के सरफेस से, उससे पता चलेगा कि उस अर्थ के सरफेस के नीचे क्या है। और इस टेक्नोलॉजी को बोला जाता है सीज्मिक सर्वे टेक्नोलॉजी। इसी प्रकार का एक seismic survey campaign ministry of petroleum and natural gas शुरू कर रही है, कहां पे? महानदी बेसिन ऑफ ओडिशा में। अगर ये सर्वे सक्सेसफुल हो जाता है, अगर कोल और ऑयल गैस डिपॉजिट्स मिल जाते हैं ओडिशा में, तो socio economic development of Odisha के लिए काफी अच्छा होगा ये। ओवरऑल सीज्मिक सर्वे में 220 करोड़ रुपए लगने वाला है। पूरा जो एक्सप्लोरेशन कैंपेन चलेगा महानदी बेसिन में उसकी कॉस्ट है 1248 करोड़, जिसमें से सीज्मिक सर्वे का पार्ट होगा 220 करोड़ का। महानदी बेसिन वो पहला लोकेशन है जहां पे नेशनल सीज्मिक प्रोग्राम को शुरू किया जाएगा। भैया नेशनल सीज्मिक प्रोग्राम चलाया कब गया था? 2016 में, ताकि देश के हाइड्रोकार्बन रिसोर्सेज जैसे कि ऑयल और नेचुरल गैस के पास पता चल, पता कर सके हम हम ऑयल और नेचुरल गैस को बाहर से इंपोर्ट कर रहे हैं। बेटर ये रहेगा कि हमारे देश में ऑयल और नेचुरल गैस जो मिलती है हम उसको ज्यादा एक्सप्लोर करें। इसके लिए sedimentary basin of the country को एक्सप्लोर करना पड़ेगा, जिसके लिए नेशनल सीज्मिक प्रोग्राम चलाया गया। और ये नेशनल सीज्मिक प्रोग्राम चलाएगा कि बताएगा कि इंडिया में कहां कहां पे गैस और ऑयल रिसोर्सेज हैं। महानदी बेसिन की बात की जाए तो इंडिया का आठवें सबसे बड़ा बेसिन है ये। महानदी मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ और उड़ीसा के थ्रू बहती है। हीराकुड डैम महानदी नदी पे बना हुआ है और जो 14 डिस्ट्रिक्ट्स हैं इस महानदी बेसिन की, वो ड्रॉट प्रोन एरिया प्रोग्राम के अंदर आते हैं। सवाल आता है ड्रॉट प्रोन एरिया प्रोग्राम के उन्नीस सौ तिहत्तर से चौहत्तर में शुरू किया गया था। जो फ्रेजाइल एरियाज है हमारे कंट्री के, जो ड्रॉट से बहुत ज्यादा अफेक्टेड है, जहां पे ह्यूमन और कैपिटल पॉपुलेशन को सूखे की वजह से बहुत नुकसान है, जहां पे वेजिटेटिव कवर लगातार डिप्लीट हो रहा है, ग्राउंड वाटर नीचे जा रहा है, सॉइल इरोजन बढ़ रहा है, इस चीज को रोकने के लिए ड्रॉट एरिया प्रोग्राम चालू किया गया। जनरल स्टडीज पेपर वन में जितनी भी एसोसिएटेड चीजें मैंने सब बता दी आपको। फिर भाई foreign portfolio investments flows highest ever. देखिए मार्च 2020 में जब दुनिया भर में कोरोना वायरस फैल रहा था, उस समय पे हमारे डोमेस्टिक मार्केट से जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स थे ना, ये बहुत सारा पैसा निकाल के ले गए। लगभग इकसठ हजार नौ सौ तिहत्तर करोड़ रुपए इंडियन इक्विटीज से मार्च 2020 में ये फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स निकाल के ले गए, जिसके चलते सेंसेक्स और निफ्टी 23% से गिर गया उस समय पे। चूंकि उस समय पे कोरोना वायरस दुनिया भर में फैल रहा था, तो ऑब्वियस सी बात है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स को डर लग रहा था, उनको लग रहा था इंडिया सबसे बड़ा देश है, सबसे बड़ा कोरोना वायरस यहाँ यहीं फैलेगा, कुछ हद तक उनका डर सही भी था और बहुत सारा पैसा वो इंडिया से बाहर निकाल के ले गए। इंडिया ने 25 मार्च को लॉकडाउन में अनाउंस कर दिया था। अब उस समय पे आप देखोगे तो 23% सेंसेक्स और निफ्टी नीचे चला गया, इकसठ हजार नौ सौ तिहत्तर करोड़ रुपए इंडियन इक्विटीज से बाहर निकल गया। फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स के बारे में अगर आपको जानना है तो एफपीआई और एफडीआई मेरे नाम के साथ यूट्यूब में सर्च मारिए, आपको रिलेटेड वीडियोस मिल जाएंगी। अब देखिए फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स, ये आप समझ लीजिए दोस्तों कि रिलायबल इन्वेस्टर्स नहीं है। ये दुनिया भर के मार्केट्स को खंगालते हैं और इनको जहां पे इंटरेस्ट रेट ज्यादा मिल रहा है वहां पे पैसा इन्वेस्ट कर देते हैं और ये बहुत ही ज्यादा डायनेमिक होते हैं। तो आज की डेट में इंडिया में ज्यादा इंटरेस्ट मिल रहा है तो इंडिया की इकोनॉमी में इन्वेस्ट कर देंगे, परसों चाइना मिल रहा है चाइना चले जाएंगे, उसके बाद ब्राजील, उसके बाद यूके, घूमते रहते हैं। अभी के लिए देखा जाए दोस्तों, भले ही मार्च 2020 में हमारा एफपीआई बहुत कम हो गया था, लेकिन अप्रैल के बाद और अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, लगभग 8 महीने बीत चुके हैं। अब जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर की इक्विटी, जो फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर्स ने इंडिया के मार्केट में इन्वेस्ट किया है, वो हाईएस्ट एवर पहुंच चुका है। कितना पहुंच चुका है? एक लाख चालीस हजार दो सौ पंचानवे crore, one lakh forty thousand two hundred ninety five crore. इससे पहले हाईएस्ट एफपीआई इन्वेस्टमेंट कब था? 2012-13 में था, जब था एक लाख चालीस हजार तैंतीस करोड़। अब वो सेकंड हाईएस्ट बन चुका है और हाईएस्ट कब है? अभी के समय पे, जो कि है एक लाख चालीस हजार दो सौ पंचानवे करोड़। नवंबर के पहले 20 दिनों में इनफ्लो आया है 44,378 करोड़ का, 10% आठ का सर्ज हुआ है सेंसेक्स में। और ऐसा हुआ इसलिए क्योंकि इंडियन गवर्नमेंट ने बहुत लिबरल अनलॉक गाइडलाइंस करी है, इकोनॉमी ओपन हो रही है। और एफपीआई की बात की जाए तो अगस्त से नवंबर में ही एक लाख तीन हजार दो सौ सोलह करोड़ का एफपीआई आया है, जो कि अभी के टोटल एफपीआई एक लाख चालीस हजार दो सौ पंचानवे करोड़ का लगभग 75% है।
तो ओवरऑल जितनी तेजी से ये एफपीआई का पैसा इंडियन इकोनॉमी से बाहर निकल गया था, उतनी तेजी से वापस आया है। उसकी वजह यह है कि इंडिया की इकोनॉमी थोड़ी सी रिबाउंड कर रही है, अनलॉक गाइडलाइंस बहुत तेजी से इंप्लीमेंट हो रही है और जो बाइडन जीत गए यूएसए में, जिसके चलते ट्रंप का जो इकोनॉमिक यूनिलैटरलिज्म था, इन्वेस्टर्स को अभी उम्मीद है कि वो थोड़ा कम हो जाएगा। जनरल स्टडीज पेपर थ्री में ये चीज आपको काम आएगी। और भाई आज की आखिरी news, ministry of new and renewable energy ने बोला है कि हम विंड सोलर हाइब्रिड पार्क खोलेंगे, यानी एक ही जगह पे विंड और सोलर टेक्नोलॉजी को कंबाइन करके साइमल्टेनियसली प्रोड्यूस किया जाएगा। ये विंड सोलर हाइब्रिड पार्क की जो लोकेशन है, साइट्स है, ये कौन सेलेक्ट करेगा? तो national institute of wind energy इसको सेलेक्ट करेगा। वैसे तो कोशिश की जाएगी कि एक जो पार्क खोला जाएगा विंड सोलर हाइब्रिड पार्क, उसकी कैपेसिटी कम से कम 500 मेगावाट हो, लेकिन कम कैपेसिटी के पार्क भी खोले जा सकते हैं, लेकिन कम से कम एक ऐसे पार्क की कैपेसिटी 50 मेगावाट तो होना ही चाहिए। उसमें इवैक्यूएशन फैसिलिटीज भी बनाई जाएंगी ताकि जो रिस्क है डिजास्टर मैनेजमेंट को पहले से ही एम्बेड किया जाएगा इस तरीके के पार्क्स में। विंड और सोलर एनर्जी काफी इंपॉर्टेंट है। 2022 तक हमारी सरकार का टारगेट है कि 175 गीगावाट रेन्यूएबल एनर्जी बनानी है, जिसमें से 100 गीगावाट सोलर होगी, 60 गीगावाट विंड होगी, बाकी गैस और माइक्रो हाइड्रल प्लांट्स होंगे। विंड पावर का अगर आप पोटेंशियल देखें इंडिया में तो वह है 695 गीगावाट। सोलर पावर का कितना है? 749 गीगावाट। विंड पावर मेनली कुछ स्टेट्स में कंसंट्रेटेड है, जैसे गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, राजस्थान। यहाँ सबसे ज्यादा पोटेंशियल है विंड पावर का, क्योंकि जहां विंड बहेगी वहीं पे आप विंड पावर डेवलप कर सकते हो। अब यहां पे अगर विंड और सोलर पावर्स बढ़ाई जाती हैं तो डिस्कॉम्स अपने non solar renewable purchase obligation को पूरा कर सकते हैं। अभी ये क्या चीज है? रेन्यूएबल परचेज ऑब्लिगेशन एक ऐसा ऑब्लिगेशन है जो कि सरकार ने डाल रखा है किसके ऊपर? डिस्कॉम्स के ऊपर, कैप्टिव पावर प्रोड्यूसर्स के ऊपर। देखिए रिटेल कंज्यूमर्स पे तो नहीं दोस्तों, बट हमारे एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन से लड़ने के लिए जो डिस्कॉम्स पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज है, ये करती क्या है? पावर खरीदती हैं। तो अब इनको पावर सस्ती कहां से मिलेगी? ऑब्वियसली बात है कोल पावर से सस्ती मिलेगी, हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर सस्ती मिलेगी, लेकिन सोलर एनर्जी सस्ती नहीं मिलेगी। इसलिए पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज के ऊपर या जो बड़े-बड़े कंज्यूमर्स हैं जो कि इंडस्ट्रियल एंटरप्राइजेस में मैसिव स्केल पे एनर्जी कंज्यूम करते हैं, उसके ऊपर एक कंडीशन लगा रखी है हमारी सरकार ने, जिसको बोला जाता है आरपीओ, रेन्यूएबल परचेज ऑब्लिगेशन। इस कंडीशन के अंदर टोटल इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूम कंजम्पशन का कुछ हिस्सा रेन्यूएबल एनर्जी को होना चाहिए। रेन्यूएबल एनर्जी या तो सोलर होगी या विंड होगी, कोई और एनर्जी होगी। उसमें भी दो क्लासिफिकेशन कर रखा है, एक सोलर आरपीओ और एक नॉन सोलर आरपीओ। तो मान लीजिए किसी एक कंपनी को 20 यूनिट आरपीओ करना है, तो कुछ यूनिट यानी 8 यूनिट अगर सोलर है तो 12 यूनिट नॉन सोलर। मतलब सोलर एनर्जी आज की डेट में थोड़ी इजीली अवेलेबल हो रही है, तो सोलर एनर्जी वाला आरपीओ अलग, नॉन सोलर वाला आरपीओ अलग। अब इन नॉन सोलर वाले आरपीओ को या तो मिनी हाइडल प्लांट्स या बायोगैस प्लांट्स या विंड प्लांट से उठाना पड़ेगा। तो विंड प्लांट वाली एनर्जी अवेलेबल होनी चाहिए, तभी ये डिस्कॉम्स नॉन सोलर आरपीओ ले सकते हैं। इसीलिए अगर विंड पार्क खुलते हैं इंडिया में तो ये बड़ी-बड़ी जो पावर डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज हैं उनके लिए अपने रेन्यूएबल परचेज ऑब्लिगेशन को पूरा करना बहुत आसान होगा। तो ये था आज का न्यूज एनालिसिस। आई होप आपको दोस्तों समझ में आया होगा। Thank you for watching, have a great day, good bye.